Hello friends, my name is Mahipal Singh. I welcome you on Guidely YouTube channel. तो आज जो मैं क्वेश्चन आपको पढ़ाने वाला हूं वो है time and work से। तो time and work का ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, नए टाइप का क्वेश्चन है जो आजकल पूछा जा रहा है और बच्चों को बहुत प्रॉब्लम होती है या फिर time लगता है इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने में, तो वो आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, राइट। और आप सभी लोग इस वीडियो को शेयर करना क्योंकि बाकी सभी लोगों को भी इस क्वेश्चन को करने में कोई ना कोई थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आती होगी या time कर भी लेते होंगे तो थोड़ा time ज्यादा लगता होगा। दूसरा पार्ट यह है कि हमारी टीम जो Guidely की टीम है उसने एक्सप्रेस वीडियो कोर्स लॉन्च किया है और उसमें ये सारी फैसिलिटीज अवेलेबल हैं जो भी आपको इस स्लाइड में दिख रहा है। हर एक टॉपिक पर एक वीडियो है, like video lectures on all topics, चाहे वो प्री लेवल का हो चाहे वो मेंस लेवल का हो, उसके साथ प्रैक्टिस टेस्ट है पीडीएफ फॉर्मेट में, क्विज फॉर्मेट है, वीकली लाइव डाउट सेशंस हैं आपके, personal guidance on Telegram channel है या टेलीग्राम ग्रुप पर है, और इसका वैलिडिटी जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता है लाइफ टाइम वैलिडिटी है, और प्रीवियस ईयर पेपर्स मेंस वाले भी इंक्लूड किए गए हैं, and the cost is only 499। अगर आप पेड वीडियो लेने का सोच रहे हैं बैंकिंग के लिए तो ये आपके लिए बेस्ट और अफोर्डेबल बैच हो सकता है, राइट। तो आप अपने फ्रेंड्स को भी इसके बारे में इंफॉर्म कर सकते हैं। If prince and queen work together they will complete a job in 7.5 days. However, if the prince works alone, completes half the job and then queen takes over and complete the remaining half alone, they will be able to complete the job in 20 days. How long will queen alone take to do the job if prince is more efficient than queen? तो यही पार्ट आपका हिंदी में भी लिखा हुआ है, जिसको हिंदी में पढ़ना है वो हिंदी में रीड कर लें, राइट। तो कह रहा है कि दोनों मिलके काम करते हैं तो साढ़े सात दिन में, 7.5 डेज में कर लेते हैं। प्रिंस अकेले काम करता है और आधा काम पूरा करता है और फिर बाकी का काम क्वीन पूरा करता है, राइट। तो इस तरीके से जब काम करते हैं तो उनको 20 दिन लगते हैं। तो प्रिंस और क्वीन की जो एफिशिएंसी है उसमें क्या बोल रहा है, क्वीन से अधिक कुशल है, मतलब प्रिंस का जो एफिशिएंसी है वो ज्यादा है। तो चलिए इसका सॉल्यूशन देखते हैं। तो देखो इसको दो तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। एक तो बेसिक मेथड में आपको बता दूंगा, बेसिक में भी ऑप्शंस का यूज कैसे करना है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज अगर आप बेसिक भी यूज करेंगे ना तो आपको time लग सकता है, क्योंकि इसमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनने के चांसेस रहेंगे। जिन लोगों को पहली बार ये क्वेश्चन करने को मिलेगा तो वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन टाइप से सॉल्व करेंगे, वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में थोड़ा time लगता है। तो इसको शॉर्ट तरीके से कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो लेट uh, के मान के चलो कि प्रिंस को ना पी डेज लगते हैं और क्वीन को क्यू डेज लगते हैं, राइट। टोटल work करने में प्रिंस को पी डेज लगते हैं और क्वीन को क्यू डेज लगते हैं, तो ये हमने मान लिया। तो अगर वन डे का work निकालेंगे तो one upon P plus one upon Q is equal to seven point five इनको टोटल डेज लगते थे और 7.5 को आप 15 बाई टू भी लिख सकते हैं। तो इन दोनों का जो वन डे का काम है मिलके वो टू बाई फिफ्टीन होगा। इतना तो आप सबको पता होता है कि जो टोटल नंबर ऑफ डेज होते हैं उसको अगर रिवर्स करके लिख दिया जाए तो वो वन डे का work निकल के आता है। तो ये टू बाई फिफ्टीन के बराबर होना चाहिए, पहला इक्वेशन तो ये बनेगा। अब आप देखिए कि जो प्रिंस है वो पी डेज में कंप्लीट कर रहा था काम को, अब वो कह रहा है कि उसने केवल आधा काम किया, तो पी डेज में पूरा काम कर रहा था तो पी बाई टू डेज में आधा काम किया होगा। In the same way queen पूरे क्यू डेज में उस पूरे काम को कर रही थी, तो अगर आधा वो भी काम करेगी तो क्यू बाई टू डेज में, और इस तरीके से काम खत्म करने में उनको ट्वेंटी डेज लगे थे। तो अब यहाँ पर P plus Q is equal to आपके पास क्या आ गया, फोर्टी। अगर आप सॉल्व करेंगे तो सेकंड इक्वेशन ये बन गई। अब यहाँ पर स्टूडेंट क्या करना स्टार्ट कर देते हैं कि P is equal to आपका 40 माइनस क्यू है, तो यहाँ पर 40 माइनस क्यू पुट कर देते हैं और एक सॉल्व करना स्टार्ट कर देंगे और क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी। अब देखिए जब आपको अगर क्वाड्रेटिक इक्वेशन से आपको सॉल्व करना है तो आपको time लगेगा ना, कैसे time लगेगा वो आपको दिख रहा है कि भाई P, P की जगह मैं 40 माइनस क्यू लिखूंगा, फिर 40 minus Q into Q LCM लूंगा और वैल्यूज लगाऊंगा और एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी। अब बिना सॉल्व किए इन इनको आप यूज कर सकते हैं। ऑप्शंस क्यों दे रखे हैं आपको, इसीलिए दे रखे हैं ना, ये आपकी सहूलियत के लिए दे रखे हैं। तो मान के चलो कि पहला ऑप्शन मैं चूज करता हूं, पहला ऑप्शन करता हूं 20, तो मेरे से क्या पूछा है, क्वीन। अगर क्वीन का 20 है तो इसका क्या हो जाएगा आपका, इसका भी 20 होगा ना, इसका भी 20 होगा। तो अब, अब आपके पास क्या हो गया, one by twenty plus one by twenty को जब आप ऐड करेंगे तो टू बाई ट्वेंटी आएगा, जो कि आपके पास वन बाई टेन आ रहा है। तो ये तो आंसर हो नहीं सकता क्योंकि मुझे चाहिए टू बाई फिफ्टीन। तो अगर मैं थर्टी यूज करूंगा तो थर्टी यूज करूंगा तो आपके पास क्या हो जाएगा, अगर इसके लिए थर्टी यूज कर लिया आपने तो इसका पार्ट क्या बचेगा, टेन डेज बचेगा, राइट, क्योंकि P और Q की वैल्यू दोनों की वैल्यू फोर्टी है। तो अब आप देखो one by ten plus one by अगर थर्टी रखा जाए तो वन बाई थर्टी रख के आप इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आपके पास फोर बाई थर्टी आ रहा है। फोर बाई थर्टी का मतलब क्या होता है, two by fifteen. That means आपका क्या हो गया, कंडीशन सेटिस्फाई हो गया। तो आंसर क्या हो गया आपके पास, थर्टी आ गया। I hope ये वाला तरीका आपको समझ में आ गया होगा। अब आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं बनानी पड़ेगी। तो ऑप्शंस की हेल्प से आपने अराउंड थर्टी टू फोर्टी सेकंड आपने बचाए, कम से कम थर्टी टू फोर्टी सेकंड एक ही क्वेश्चन में बचाए हैं। और इसका मैं दूसरा तरीका भी आपको बताता हूं। दूसरा तरीका भी आपको आना चाहिए क्योंकि वो भी बेसिक वाला ही पार्ट है, राइट। देखिए इसको सॉल्व करने का एक और दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूं जो बहुत आसान है। अब आप मान के चलो कि प्रिंस ने ना पी डेज में काम किया और इसने क्यू डेज में काम किया। तो टोटल Work हम क्या मान सकते हैं वो देखते हैं। टोटल Work, टोटल Work हम अगर हमें ये नहीं पता है तो टोटल Work क्या मान सकते हैं, जो नंबर ऑफ डेज होते हैं इंडिविजुअली उनका मल्टीप्लिकेशन, तो P इंटू क्यू मान लेते हैं टोटल Work. अब देखिए टोटल Work, ये प्रिंस जो है वो P डेज में, P डेज में टोटल Work को फिनिश कर रहा है, तो डेली कितना काम करता होगा, Q यूनिट करता होगा कि नहीं करता होगा, ऐसा बोल सकते हैं। ऐसे ही अगर क्वीन जो है वो P इंटू क्यू काम को Q डेज में पूरा कर रही है तो वो डेली कितना करती होगी, P यूनिट पर डे। तो अब आप देखिए कि जो टोटल Work आपने लिखा है P into Q, total work को अगर एक दिन के काम से, अब दोनों का एक एक दिन का काम क्या है P और Q, तो P और Q से अगर डिवाइड कर दें तो आपके पास टोटल नंबर ऑफ डेज आएंगे कि नहीं आएंगे, ये 15/2 आएगा कि नहीं आएगा। तो आप इस इक्वेशन को ऐसे भी लिख सकते हैं ना कि P into Q is equal to fifteen by two into P plus Q, right. अब आप देखिए दूसरा इक्वेशन आपने अभी, आ, इससे पहले जो मैंने एक तरीका बताया था उसमें ये लिखा था ना कि P by two plus Q by two is equal to twenty, और ये क्यों लिखा था ये भी आपको पता है, तो P plus Q is equal to forty आ रहा था। अब देखिए P plus Q is equal to forty अगर यहां पर पुट कर देंगे तो P इंटू क्यू आपके पास आ जाएगा, ये 2 से, अ, 20 टाइम्स ये 300 आ जाएगा, और P प्लस Q आ रहा है आपके पास कितना, 40। तो अगर मैं यहां पर मान के चलो, अ, Q की वैल्यू 20 रखता हूं और P की वैल्यू भी फिर 20 रखेगी, लेकिन क्या P इंटू क्यू 300 आएगा, नहीं आएगा। अगर मैं ये करता हूं यहां पर 30 और ये 10, तो मल्टीप्लिकेशन 300 दे रहा है, दैट मींस ऐसे भी हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। सो ये दो तरीके थे जिससे इस क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जा सकता था। और कैलकुलेशंस कैसे अवॉइड की जा सकती हैं कि अगर हम ऑप्शंस का बेहतरीन तरीके से लॉजिकली यूज करेंगे तो आपकी ऑप्शंस के थ्रू कैलकुलेशन कम हो सकती है। आई होप आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छा लगा होगा। आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना, राइट। और मेरा mathematics by mahipal sir guide bracket में Guidely ये टेलीग्राम ग्रुप है, आप ये ज्वाइन कर सकते हैं और ये इसका लिंक है। और आप फेसबुक ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो डेली डाउट्स पूछते हैं और आपस में ही डाउट्स को सॉल्व कर लेते हैं। अगर किसी से नहीं होता है तो उन डाउट्स का आंसर मैं कर देता हूँ। इस वीडियो को जरूर शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ। Bye bye and take care.